डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो ba 4th semester के sociology यानी कि समाजशास्त्र वाले स्टूडेंट के लिए महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से ही लगभग लगभग प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाने वाले हैं। तो जिन जिन भी स्टूडेंट को परीक्षा में पास होना है और जिन जिन भी स्टूडेंट को जानना है कि कौन कौन से प्रश्न हैं जो इस बार आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, उन सभी स्टूडेंट को वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन भी इंक्लूड किया है जो पिछले वालों में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार आने वाले हैं, एंड क्वेश्चन के साथ उसका उत्तर भी है, pdf सहित है, ताकि आपको कहीं और जाने की आवश्यकता ना पड़े। सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो देख लीजिए, जो जो मैं क्वेश्चन बताऊँगा उसको तैयार कर लीजिए, बस आपकी सफलता पक्की। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं आपका कौन सा सेमेस्टर है और कौन सा वर्ष है। ठीक है, बीए द्वितीय वर्ष, ठीक है, सेमेस्टर आपका चतुर्थ है यानी कि ba 4th semester है। सब्जेक्ट आपका समाजशास्त्र sociology है और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है भारत में सामाजिक समस्याएं एवं विकास के मुद्दे, यानी भारत में जो समाज है उसमें बहुत सारी समस्याएं भी हैं, उनके बारे में चर्चा से जुड़े क्वेश्चन होंगे। प्लस अगर उनका विकास की बात की जाए, समाज के विकास की, तो उससे जुड़े क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो यही सारे क्वेश्चन आएंगे, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे, कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का सबसे पहला प्रश्न है बेरोजगारी की परिभाषा या फिर बेरोजगारी किसे कहते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है आज के युवाओं की, आज के जो भारत है, आज का जो समाज है उसकी। और आप लोग देखते हैं काफ़ी ज़्यादा हमारे जो पढ़े लिखे स्टूडेंट हैं, पढ़े लिखे जो हमारे, ठीक है, युवा हैं या फिर कोई भी है, वो आजकल उनको देखते होंगे आप बेरोजगार टहल रहे हैं, मतलब कि अच्छा खासा टैलेंट होने के बाद ही उनको नौकरी नहीं मिल पा रही है, फिर मिल पा रही है तो उनके हिसाब से नहीं मिल पा रही जिस हिसाब से उनके अंदर काबिलियत है, जिस हिसाब से अंदर उनके अंदर क्वालिटी है। ठीक है, तो आपको बेरोजगारी की परिभाषा देनी है। चलिए जानते हैं, सिंपल सा लिखेंगे। एक प्रमुख विद्वान है, इनके अनुसार है ये परिभाषा, जिनका नाम है रॉफिन तथा ग्रेगोरी। इन्होंने कहा है कि एक बेरोजगार व्यक्ति वह व्यक्ति है जो वर्तमान समय में काम नहीं कर रहा है। मतलब कि कोई भी व्यक्ति है अगर वो काम नहीं कर रहा है तो वो बेरोजगार ही कहलाएगा, क्योंकि उसके पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, ना कोई नौकरी है। मतलब कि बेरोजगार वही इंसान है जो क्या कोई कोई भी काम नहीं कर रहा है। ठीक है, ठीक है, जो सक्रिय ढंग से यानी कि पूर्णतया एक्टिव तरीके से या सक्रिय ढंग से कार्य की तलाश में है, मतलब कि वो दर दर भटकता है कार्य के लिए, जॉब के लिए, ठीक है, नौकरी के लिए, मजदूरी के लिए, ठीक है, जो सक्रिय ढंग से कार्य की तलाश में है, जो वर्तमान मजदूरी पर काम करने के लिए उपलब्ध नहीं है। मतलब कि जिस हिसाब से मजदूरी का रेट चल रहा है, जैसे कि मान लीजिए कि तीन सौ रुपये चल रहा है, ठीक है, लेकिन तीन सौ रुपये पर वो काम नहीं करना चाहता है, ठीक है, तो वो एक बेरोजगार ही तो कहलाएगा भैया, बेरोजगारी ही तो रहे कहलाएगा, क्योंकि भैया आप तीन सौ रुपये आप करेंगे नहीं, और करेंगे नहीं तो आप घूमिए, बैठिए और नौकरी की तलाश करते रहिए इसी तरह। तो कुल मिला के बेरोजगार वही इंसान है, वही व्यक्ति है जो करंट यानी वर्तमान समय में कोई भी काम नहीं कर रहा है या फिर कोई काम करने की तलाश में है, ठीक है। और साथ साथ में जिस हिसाब से जो रेट चल रहा मजदूरी का, उस पर वो काम नहीं करना चाहता है, ठीक है, वही इंसान बेरोजगार है। तो सिंपल सी बिल्कुल सटीक परिभाषा, बेरोजगारी से संबंधित करीब करीब एक से दो प्रश्न गारंटी सुधा आएंगे। लघु उत्तरीय में आएंगे तो करीब करीब आपके पाँच से आठ नंबर पक्के होंगे। अगर यही प्रश्न दीर्घ उत्तरीय में आ गया तो आप लोगों के लिए तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, दस नंबर का पक्का प्रश्न फंस जाएगा, ठीक है। अब आते हैं बेरोजगारी से संबंधित और भी प्रश्नों की ओर, जैसे कि बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है। तो बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है, इसकी परिभाषा अलग अलग विद्वानों के अनुसार अलग अलग भी है, लेकिन बेरोजगारी मुख्यतः दो प्रकार की होती है। एक तो होती है आंशिक बेरोजगारी, ठीक है। तो आंशिक बेरोजगारी वह बेरोजगारी है जिसमें वे व्यक्ति आते हैं जो पढ़े लिखे हैं लेकिन उन्हें रोजगार नहीं मिल पा रहा। जैसे कि मैंने पहले ही बात कर रखी है, आप सभी को बता रखा है कि आंशिक बेरोजगार या फिर बेरोजगार वो भी इंसान आते हैं बेरोजगारी के अंतर्गत जो भी पढ़े लिखे हैं फिर भी उनको नौकरी नहीं मिल पा रही है, उनके अंदर क्वालिटी है, टैलेंट है, स्किल है, ठीक है, बात करने की तरीका है उनके पास, ठीक है, और हर चीज़ें, फिर भी उनको नौकरी नहीं मिल पा रही है, पढ़े लिखे हैं फिर भी। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि दो प्रकार की होती है। पहली तो हो गई आंशिक बेरोजगारी। तो आंशिक बेरोजगारी उसे कहते हैं, इसके अंतर्गत वो व्यक्ति आते हैं जो पढ़े लिखे हैं लेकिन उनको नौकरी यानी रोजगार नहीं मिल पा रहा, ठीक है। पूर्ण समय रोजगारी व रोजगारी मतलब कि एक हो गई, मतलब पहली आंशिक बेरोजगारी हो गई, दूसरी पूर्ण समय बेरोजगारी, ठीक है। तो ये पूर्ण समय बेरोजगारी वो बेरोजगारी होती है जो व्यक्ति पहले से ही बेरोजगार है, यानी कि वो अनएजुकेटेड है, ठीक है, मतलब बेरोजगार है शुरू से ही बेरोजगार, मतलब कि स्टार्टिंग से उसके पास कोई भी नौकरी नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार परिभाषा लिखेंगे अगर प्रश्न आए तो। देखिए हम वो सारे क्वेश्चन आप सभी के लिए तैयार किए हैं, ये सब हमारे द्वारा तैयार किए गए क्वेश्चन हैं जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं, इस बार आने की संभावना है। तो पिछले छः सात सालों के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आप लोगों के समस्त क्वेश्चन पेश कर रहा हूँ और उसका उत्तर भी पेश कर रहा हूँ, तो आप लोग समझ सकते हैं कितनी हार्ड वर्क लगती है। और अगला क्वेश्चन भी बेरोजगारी से जुड़ा ही है कि बेरोजगारी निवारण के उपाय बताइए। यदि आपको बेरोजगारी हटानी है, ठीक है, ठीक है, और आपको एक जो एम्प्लॉयमेंट होता, मतलब कि जिस जो लोग नौकरी कर रहे हैं, कहीं जॉब कर रहे हैं, कोई, ठीक है, बिजनेस कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को मतलब कि हटाने के लिए, जैसे कि कोई बेरोजगार है, ठीक है, उसके लिए क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं। मान लीजिए कि इंसान पढ़ा लिखा है, ठीक है, उसको भी रोजगार कोई नौकरी नहीं मिल रही, कोई इंसान अनपढ़ है फिर भी उसको नौकरी कोई कुछ भी नहीं मिल रही, चाहे मजदूरी कुछ भी, ठीक है। तो अगर इन चीज़ों को हटाना तो उसके लिए कुछ निवारण है, कुछ उपाय है कि भैया कि किसी को बेरोजगारी मिल जाए, मतलब कि किसी को रोजगार मिल जाए, वो कोई उपाय बताइए, ठीक है। तो बेरोजगारी को हटाने के कुछ उपाय हैं। पहला है जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करना। जनसंख्या वृद्धि नियंत्रण करना बहुत ही बड़ा मतलब कि एक टास्क है, और बहुत ही बड़ी समस्या भी है। जनसंख्या वृद्धि जो है ये बहुत बड़ी समस्या है बेरोजगारी में, ठीक है, बेरोजगार के लिए, क्योंकि दिन प्रतिदिन जनसंख्या बढ़ती जा रही है, लोग बढ़ते जा रहे हैं, पर वैकेंसियाँ जो नौकरी हैं वो थोड़ी बढ़ रही हैं, वो तो लिमिटेड ही है, ठीक है, लेकिन बढ़ती हैं, पर जिस हिसाब से जनसंख्या बढ़ रही है उस हिसाब से नौकरी या फिर अपॉर्चुनिटी या फिर वैकेंसी नहीं निकल पा रही हैं। तो जनसंख्या की वजह से काफ़ी लोग जो हैं वो बेरोजगार रह जा रहे हैं। तो ये बड़ा, बहुत बड़ा आ, ये कारण है। और यहाँ पर बात कही जा रही है निवारण की, तो जनसंख्या वृद्धि में नियंत्रित करना, मतलब कि जनसंख्या वृद्धि को कंट्रोल करना, हम दो हमारे दो वाला पैटर्न अपना है। ये नहीं कि एक, एक माता पिता के दस दस बच्चे हैं, पाँच पाँच बच्चे, तो हर को तो नौकरी मिल नहीं पाएगी भैया, ठीक है। तो ये पैटर्न अपनाएंगे, हम दो हमारे दो, अगर किसी के छः बच्चे हो गए, सात बच्चे हो गए, तो भैया तो बेरोजगारी तो बढ़ती जा रही है और बढ़ती भी रहेगी। तो ये बहुत बड़ा आ, समस्या है, तो इसका नियंत्रण करना चाहिए जनसंख्या का। कृषि का विकास, यानी कि जो कृषि होती है, यानी कि जो खेती होती है, इसका विकास होना चाहिए। विकास का मतलब ये हो कि जो जैविक चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब कि जो नेचुरल ज़मीन से उगती हैं, विदाउट किसी प्रोडक्ट के, हार्मफुल जो प्रोडक्ट आते हैं, ए, एक से एक केमिकल आते हैं मार्केट में, जो कि मान लीजिए कि कोई चीज़ एक साल में मान लीजिए कि कोई फसल है वो दो बार होती है, तो उससे क्या होता है कि चार बार लोग कर लेते हैं। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि जो सब्जी आती है, लौकी आती है, कद्दू आती है, खीरे आते हैं, ठीक है, इसी तरह बहुत सारे फल आते हैं, ठीक है। उसमें क्या करते हैं लोग, इंजेक्शन डाल देते हैं। इंजेक्शन की वजह से वो पहले दिन तो इतना छोटा रहेगा, दूसरे दिन आप जब दे-, देखने जाएंगे तो इतना बड़ा हो जाएगा, कोई भी फल हो या फिर कोई सब्जी हो। तो ये बहुत बड़ा कारण है हमारे जो समाज है, समाज के जो लोग हैं, ठीक है, इनका बहुत बड़ा इसे नुकसान हो रहा है। तो कृषि का विकास होना चाहिए, जो चीज़ें होनी चाहिए वह नेचुरल उगानी चाहिए, ताकि लोगों को सही चीज़ें पहुंच सके और कृषि का साथ साथ में विकास हो के लोग खेती में भी अपना योगदान दें, ठीक है, खेती भी करें, अच्छी फसल उगाएं, ठीक है। तो ये हो गया निवारण। दूसरा हो गया शिक्षा पद्धति में सुधार, यानी कि एजुकेशन जो होता है इसमें एक जो नियम कानून से ए, पढ़ाई होनी चाहिए उसको बताना चाहिए, ठीक है। तो सीधा शिक्षा पद्धति में सुधार का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि अगर आपको नॉलेज रहेगा, आपके अंदर अगर टैलेंट रहेगा, शिक्षा रहेगी, तो आप अपना जो काम है वो नियमित रूप से करेंगे, ठीक है। आपको अच्छी जानकारी रहेगी, आपके पास शिक्षा रहेगी, तो आप जो जनसंख्या है उस पर बढ़ोतरी ना करके एक नियंत्रित, एक जो स्टेप, एक जो होना चाहिए, दो बच्चे, हम दो हमारे दो दो बच्चे ही करेंगे या फिर एक बच्चे करेंगे। तो शिक्षा की नॉलेज है तभी इंसान ये सब चीज़ें कर पाएगा, अदरवाइज इसको नॉलेज ही नहीं है तो वो तो भैया लाइन लगा ही देगा, आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो बताया जा रहा है कि शिक्षा पद्धति में सुधार आना चाहिए, ना कि इसी क्षेत्र में, बाकी अन्य भी क्षेत्रों में लोगों को जागरूकता होनी चाहिए, शिक्षा के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, तभी उनको अच्छी नौकरी मिल पाएगी, वो बेरोजगार नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग आप लोग देखते हैं कि मजदूरी क्या करते हैं, ठीक है, लेकिन जब पढ़े लिखे नहीं तो मजदूरी तो करेंगे करेंगे, मजबूरी है उनके पास, ठीक है। तो पढ़ाई में भी काफ़ी ज़्यादा सुधार लाना चाहिए। रोजगार दफ्तरों की स्थापना, यानी कि जहाँ पर नौकरियाँ मिलती हैं, जिसको आप लोग कभी कभी सुना, रोजगार मेला तो नाम सुना ही होगा ना, बहुत लोग आपके ब्लॉक में, आपके शहर में आपने सुना होगा कि रोजगार जो मेला लगता है उसमें बहुत सारे अलग-अलग डिपार्टमेंट के जो हेड होते हैं, जो इंटरव्यू लेते हैं, वो आते हैं, उसमें बहुत सारी वैकेंसियाँ निकलती हैं और लोग बाग उसमें इंटरव्यू देने जाते हैं। अगर पास हो गए इंटरव्यू में तो भैया बुला लेते हैं। तो रोजगार दफ्तरों की स्थापना होनी चाहिए, मतलब रोजगार जहाँ पर दिया जाए उसके लिए ऑफिस बड़ी-बड़ी बनाई जाए और उसमें बताया जाए कि यहाँ पर अलग-अलग कंपनी से अलग-अलग ऑफिसों से टाई, ठीक है, ठीक है, टाई अप है, और अगर आप यहाँ पर आते हैं, अगर आप इंटरव्यू में सफल होते हैं तो आपको किसी न किसी कंपनी या फिर किसी न किसी फैक्ट्री या फिर ऑफिस में भेज दिया जाएगा जहाँ पर रिक्वायरमेंट है, ठीक है। रचनात्मक कार्य है, देश की वर्तमान अर्थव्यवस्था में सुधार है, सूक्ष्म लघु और माध्यम, अम, ठीक है, माध्यम उद्योग का विकास है, व्यावसायिक शिक्षा है, तो ये सब हैं एक बेरोजगारी निवारण करने के उपाय, ठीक है। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि भारत में अपराध के कारण बताइए। भारत में बहुत सारे अपराध, देखिए क्वेश्चन आ सकता है इस प्रकार का, भारत में अपराध के कारण का उल्लेख कीजिए या भारत में होने वाले अपराध के कारण बताइए। तो वहाँ पर आपको लिखना है पॉइंट वाइज करके लिखना, बिल्कुल आसान भाषा में। तो पहला जो अपराध का कारण है, कमजोर कानून व्यवस्था में भारत में अपराध का मुख्य कारण पुलिस प्रशासन व कानून व्यवस्था की शिथिलता है। कमजोर कानून व्यवस्था भारत में अपराध का मतलब कि कानून का मतलब ये हो गया है कि जो कोई गलत काम कर रहा है, फिर कोई अपराध कर अपराध कर रहा है तो उसकी जो है वो कड़ी कार्यवाही ना करके उसको एक्स्ट्रा पैसा लेकर या फिर ऐसा ही छोड़ देना, इसलिए अपराध बढ़ते। अगर कोई अपराध कर रहा है, कोई गलत काम कर रहा है, तो अगर जो भी सरकारी कर्मचारी हैं अगर वो एक्शन लेंगे, ठीक है, तो शायद ही अगली बार से कोई दूसरा व्यक्ति या फिर कोई अगला इंसान कोई अपराध करने से डरेगा, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है, कमज़ोर कानून व्यवस्था का मतलब जो है स्ट्रिक्ट ज़्यादा नहीं है, ठीक है, जिसको स्ट्रिक्ट होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है कारण कि बेरोजगारी भारत में तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या का उदय हो रहा है। यानी कि भारत में बहुत तेज़ी से जनसंख्या बढ़ रही है और जो रोज़गार है, नौकरी है, ठीक है, वो बहुत लिमिटेड है, ठीक है। मान लीजिए कि कहीं पर वैकेंसी, मान लीजिए देखिए आप लोग देखते हैं कि सौ वैकेंसी आती हैं, ठीक है, लेकिन उसमें फॉर्म कितने पड़ते हैं, आपने देख, आपने खुद ही इमेजिन किया होगा अभी जो यूपी, यूपीबी का जो, अ, पेपर लीक हुआ था उससे पहले उसमें कितने फॉर्म फिल किए गए थे बताइए? साठ, पचासी साठ हज़ार वैकेंसी थी, उसमें पचास से साठ लाख फॉर्म आवेदन किए गए थे, ठीक है। अब आप लोग खुद ही सोच लीजिए, तो जनसंख्या ज़्यादा है, रोज़गार या फिर वैकेंसी जो है वो कम है, लिमिटेड ही है, तो क्या होगा? तो भैया जैसे कि दस हज़ार, साठ हज़ार या फिर पचास हज़ार वैकेंसी निकली हैं, ठीक है, और फॉर्म पढ़ रहे हैं, बताइए कितने कितने फॉर्म पढ़ते हैं, आप सभी को मालूम होगा। पचास पचास साठ साठ लाख फॉर्म फिल, मतलब कि फॉर्म लोग फिल करते हैं, वैकेंसी सिर्फ साठ ही हज़ार की है, तो पाएंगे कितने? साठ हज़ार की वैकेंसी तो साठ हज़ार ही पाएंगे, बाकी के जो स्टूडेंट वो कहाँ गए? तो वो क्या करते हैं, कोई ना कोई अपराध करने लगते हैं, उनको नौकरी नहीं मिलती है, फिर कोई गलत राह या फिर गलत राह पर चलने लगते हैं। तो यही सब होता है, अपराध यहीं से सब शुरू होता है इसका जन्म, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या का उदय हुआ, जिसके कारण अपराधों की संख्या में भी वृद्धि हुई है। लोगों का निजी स्वार्थ, ठीक है, संस्कारों का अभाव, जो रीति रिवाज कल्चर है सिस्टम वो ना अपनाना, ठीक है। जैसे कि आप संस्कारों की बात आ गई कि लोग करते क्या हैं कि अपराध का मतलब अपराध के अंतर्गत ये भी आ जाए, जैसे कि कोई मान लीजिए इंटरकास्ट का कोई लड़की लड़का है शादी कर लेता है, ठीक है, या फिर दोनों आपस में लव करते हैं, ठीक है, फैमिली से बात करते हैं, फैमिली एग्री नहीं होती है, तो वो क्या करते हैं, फैमिली वालों को अपने रास्ते से अलग हटाने के लिए गलत कदम उठा सकते हैं, माता पिता को मार सकते हैं, भाई को मार सकते हैं, मतलब कि गलत अब कदम उठा सकते हैं अगर उनकी बात ना मानी जाए। और ज़्यादातर हमारे देश में जो सामाजिक लोग हैं, जो गांव में ज़्यादातर रहते हैं, वो इंटरकास्ट में शादी नहीं करते हैं। इंटरकास्ट का मतलब कि अलग जात से अलग जात में नहीं शादी करते, सेम जाति है तो शादी करते, अगर सेम जात नहीं है तो नहीं करते हैं। और मान लीजिए किसी लड़की लड़का में प्रेम है, जबकि वो अलग अलग जात के हैं, तो होगा यहाँ पर यही, जब फैमिली वाले नहीं मानेंगे, वो बोलेंगे शादी करा दीजिए भाई, लड़की लड़का बोलेगा, लेकिन पेरेंट्स नहीं मानेंगे तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर क्या, वहाँ पर गलत कदम उठाएंगे वो लोग, तो अपराध के अंतर्गत ही तो आ जाएगा। तो वही संस्कार नहीं है तो ये कदम उठाते हैं जिसके अंदर संस्कार हैं, जिसके अंदर समाज की जो रीति है, जो सिस्टम है, कानून है, उसको समझते हैं, उसको मानते हैं, तो ये अपराध ही नहीं करेंगे, ठीक है। तो संस्कारों का अभाव रहता है, उनको जानकारी नहीं रहती, इसलिए कदम उठाते हैं इस तरह के, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार बहुत बड़ा ये वर्ड है और बहुत बड़ा इसका मतलब भी है। भ्रष्टाचार ऐसा कोई जगह नहीं है, प्रदेश नहीं है जहाँ पर भ्रष्टाचार ना हो। हर जगह जगह पे भ्रष्टाचार है। वो चाहे इंसान घर से बाहर निकलता है कहीं नौकरी के लिए, या फिर कहीं जाता है कोई भी सामान लेने के लिए, या फिर कोई बैंक में जाता है, फिर कोई ब्लॉक में जाता है, फिर कोई भी काम करने जाता है, तो हर जगह भ्रष्टाचार है। भ्रष्टाचार का तात्पर्य ये हो गया, जहाँ पर आप जिस भी काम के लिए जा रहे हैं और जितना उसका रेट है या फिर जितना उसके पैसे लगने चाहिए उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसा लग रहा है, ठीक है, और आपका ज़्यादा समय लग रहा है, तो वही हो गया भ्रष्टाचार। जैसे कि कोई काम है वो आपको दस रुपये में होने वाला है, ठीक है, लेकिन आप बार बार उस चीज़ को करने के लिए जाते हैं, लेकिन तब भी आपका नहीं हो पाता। वहीं पर आपको एक दलाल मिल जाता है, वो दलाल बोलता है कि आप हमको एक सौ रुपये दीजिए, हम आपका ये काम करा देंगे, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, उसको सौ रुपये दे देंगे, ठीक है, वो आपका काम जाके करा देगा, ठीक है। तो काम करा देगा, लेकिन उसके बदले क्या उसको मिला, सौ रुपये। तो ये क्या हो गया, भ्रष्टाचार हो गया, ठीक है। तो ये प्रक्रिया जो है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है भ्रष्टाचार की, और ये कंट्रोल होने वाली नहीं। उसी के बारे में परिभाषा है, जान लीजिए। बिल्कुल हम आपको आसान भाषा में बताने का प्रयास करते हैं कि कोई एक बच्चा भी अच्छे समझ जाए। तो भ्रष्टाचार का मतलब ये है कि भ्रष्ट यानी कि बुरा या बिगड़ा हुआ। देखिए भ्रष्टाचार दो शब्दों से मिलकर बना है, एक भ्रष्ट है, एक आचार है, ठीक है। तो जो भ्रष्ट है उसका मतलब हो गया बुरा यानी कि बिगड़ा हुआ, ठीक है। और जो यहाँ पर भ्रष्ट चार हो गया ना, तो भ्रष्ट आचार, ये दोनों शब्द हैं, ठीक है, भ्रष्ट प्लस आचार। तो यहाँ पर आचार का मतलब होता है आचरण, अर्थात भ्रष्टा अर्थात भ्रष्टाचार का शाब्दिक अर्थ है वह आचरण जो किसी भी प्रकार से अनैतिक और अनुचित हो, उसको हम भ्रष्टाचार करेंगे कहेंगे, ठीक है। कोई भी आचरण है वो लीगली नहीं है, इनलीगली है, यानी कि अनुचित है, अनैतिक है, तो क्या हो गया, वो एक गलत काम हो गया, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे आचरण, ठीक है। वह आचरण जो किसी भी प्रकार से अनैतिक कोई काम करने जा रहे, कोई भी आचरण है आपका, तो वो गलत है, ठीक है, तो भैया भ्रष्टाचारी कहलाएगा। तो भ्रष्ट का मतलब ही हुआ बुरा बिगड़ा, और आचार का मतलब हो गया जो आपका जो काम करने जा रहे हो वो अनैतिक और अनुचित हो रहा है, ओके। तो इस प्रकार परिभाषा लिखेंगे, इसके बारे में आप और भी डिटेल में लिख सकते हैं। दिन प्रतिदिन हर जगह कोई काम कराने जा रहा है तो उसके लिए पैसे ज़्यादा देने पड़ते हैं, दलाल आज की दुनिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो इसी प्रकार बना के लिख देंगे आगे, तब भी आप लोग काफ़ी ज़्यादा नंबर मिल जाएंगे। और भ्रष्टाचार से आप क्या समझते हैं इसके बारे में भी, और भ्रष्टाचार के प्रकारों के बारे में भी हम जानेंगे। और भ्रष्टाचार इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आज तक ऐसी कोई परीक्षा छूटी नहीं जिसमें क्वेश्चन ना आया हो, तो इस बार भी आएगा। और करीब करीब एक दो नंबर का नहीं आएगा, कम से कम या तो लघु उत्तरीय में आएगा तो पाँच से आठ नंबर मिलेंगे, दीर्घ उत्तरीय में आएगा तो दस नंबर तो पक्के ही हो गए और आएगा तय हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि जब सार्वजनिक धन और पद का इस्तेमाल अधिकारी या कर्मचारी द्वारा व्यक्तिगत लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से किया जाए, ठीक है, तो ऐसे कृत्य को भ्रष्टाचार कहा जाता है। मतलब कि कोई मान लीजिए कि पुलिस के पद पे है, ठीक है, और पुलिस के पद पे है वो व्यक्ति, अगर आप कोई कंप्लेन लिखाने गए, आपका कोई कार्य नहीं हो गया, फिर झगड़ा हुआ है, या फिर कोई पैसा आपसे आपने दिया है और आपको वापस नहीं कर रहा है, ठीक है, तो जब आप उस पुलिस वाले के पास गए कि सर हमारा इसने पैसा लिया है और हमारे पास प्रूफ भी है और हमको पैसा वापस नहीं दे रहा है, ठीक है, तो वो पुलिस क्या करेगा, आपसे बोलेगा कि भैया करा तो देंगे आपका काम, लेकिन आपको हमको दो हज़ार रुपये देना पड़ेगा इस काम के लिए, ठीक है। तो वो क्या हो गया, भ्रष्टाचार हो गया। और कर्मचारी कौन है, सरकारी है, ठीक है भाई, पुलिस कौन सा डिपार्टमेंट का, सरकारी तो है। तो ये क्या हो गया, ये भ्रष्टाचार हो गया। जब सार्वजनिक धन और पद का इस्तेमाल कर कर अधिकारी या कर्मचारी द्वारा व्यक्तिगत लाभ प्राप्त करने के, यानी कि जो पुलिस है वो अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए तो दो, दो हज़ार रुपये मांग रहा है कि भैया हमको दो तभी हम आपका काम करा देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रोसेस को हम कहेंगे भ्रष्टाचार। अतः प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से व्यक्तिगत लाभ के लिए निर्धारित कर्तव्यों की जानबूझकर अपेक्षा करना है भ्रष्टाचार है। ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि भ्रष्टाचार के पांच कारण कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे, भारत में व्याप्त बहुमुखी भ्रष्टाचार के पांच कारणों की चर्चा उन्होंने की है, जिसमें से पहली है वस्तु और सेवाओं की कमी। पहला है वस्तु और सेवाओं की कमी, दूसरा है पारदर्शिता का अभाव, तीसरा है लाल फीताशाही और आकार्तिक नियम तथा प्रक्रिया जो बहुत समय नष्ट करते हैं। अगला हो गया आपका चार नंबर जो है वो प्रशासनिक अभिकरण अस्थायी निर्णयों द्वारा प्रदान किया गए वैधानिक संरक्षण जो इस सिद्धांत पर आधारित है कि सभी उस समय तक, आ, एक मिनट, उस समय तक मान लीजिए कि आपका काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो भ्रष्टाचार के प्रमुख कारण हैं, ध्यान रखेंगे। जिन भ्रष्टाचार के अन्य भी बहुत प्रमुख कारण हैं जिनके बारे में आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं। हम अपने अनुसार यहाँ पर मैंने आपको प्रस्तुत कर दिया, बाकी अपने अनुसार तैयार कर सकते हैं। पांच ही कारण नहीं है, लेकिन यहाँ पर पांच पूछा गया, हालांकि और भी कारण हैं। अब साइबर अपराध किसे कहते हैं, साइबर अपराध से क्या तात्पर्य है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो साइबर अपराध की परिभाषा या साइबर अपराध के बारे में जानते हैं, जो कि ऑनलाइन क्राइम होता है, ठीक है, जिसको आप लोग साइबर क्राइम बोलते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि साइबर शब्द से भली भांति परिचित होने के पश्चात हम सीधे तौर पर यह कह सकते हैं कि साइबर अपराध का मतलब यानी तात्पर्य उन गैर कानूनी गतिविधियों से है जिन्हें कंप्यूटर नेटवर्क एवं सूचना और संचार प्रौद्योगिकी से जुड़े इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों तथा इंटरनेट के माध्यम से या उनकी मदद से अंजाम दिया जाता है, वो साइबर क्राइम होता है। तो साइबर क्राइम जो शब्द है या जो वर्ड है, ये मन में आते ही आपको आभास हो जाता है कि कोई जो कार्य है या कोई जो गलत कार्य है वो ऑनलाइन माध्यम से किया गया है, वो कंप्यूटर के माध्यम से किया गया, वो इंटरनेट के माध्यम से किया गया है, वो डेटा का जो चोरी है वो डेटा ट्रांसफ़र के माध्यम से किया गया है। यानी कि कुल मिला के साइबर क्राइम का तात्पर्य यही है कि कोई गैर कानूनी कार्य या फिर गैर गतिविधियाँ वाले जो कार्य है, मतलब कि गतिविधियाँ जो कार्य होती है गैर गतिविधियाँ वाले, वो कंप्यूटर के माध्यम से की गई हैं, नेटवर्क के माध्यम से की गई हैं, इंटरनेट के माध्यम से की गई हैं, फिर किसी इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों तथा जो इंटरनेट से जुड़े हैं उनसे की गई हैं, तो उसको हम साइबर क्राइम कहेंगे। इस बात को नोट कर लीजिए, बिल्कुल सिंपल तरीके से परिभाषा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि दुर्खीम के आत्महत्या का सिद्धांत बताइए। प्रश्न ऐसा भी आ सकता है कि आत्महत्या की परिभाषा दीजिए, आत्महत्या रोकने का उपाय बताइए, ठीक है। और लेकिन क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि दुर्खीम की आत्महत्या का सिद्धांत बताइए। दुर्खीम एक प्रमुख समाज शास्त्री हैं, प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार भी आ सकता है आत्महत्या की परिभाषा, आत्महत्या का सिद्धांत। तो आपको ध्यान रखना है, पॉपुलर क्वेश्चन है, आएगा तय है, ध्यान रखेंगे। तो इसका उत्तर है कि दुर्खीम, दुर्खीम मतलब प्रमुख विद्वान, प्रमुख समाजशास्त्री हैं, एक राइटर हैं, लेखक हैं, ठीक है। इन्होंने अध्ययन किया है और दुर्खीम का अध्ययन वैज्ञानिक है। इन्होंने यह अध्ययन प्रत्यक्षवादी सिद्धांत की पृष्ठभूमि में किया है। दुर्खीम के अनुसार जिस समाज में पारिवारिक एवं नातेदारी संबंध संगठित होते हैं उनमें एकीकरण होता है, यानी कि कई नातेदारी, कई पारिवारिक लोग इकट्ठे संगठित होते हैं, संबंध आपस में एक ही होता है, तो उसको हम क्या कहेंगे, उनमें एकीकरण होता, मतलब कि इकट्ठा रहते हैं, एक ही विचार से सब कार्य करते हैं, ठीक है। वहाँ पर आत्महत्या कम होती है, यानी कि जहाँ पर सभी सहमति के अनुसार कोई कार्य किया जाता है, सभी लोगों का जो मन है, सभी लोगों के जो निर्णय हैं वो सिमिलर हैं। और मान लीजिए कि परिवार में 10-12 लोग हैं, कोई रिश्तेदार है, उस दो चार रिश्तेदार हैं, पाँच हैं, तो उन लोगों का एक तरीके से जो ग्रुप है भाई, सभी लोगों का, परिवार का और रिश्तेदारों का, 15-20 लोगों का, और उनके जो मत हैं, कोई कार्य करने का जो डिसीजन है, निर्णय है, वो सभी के सेम मन है या फिर सेम निर्णय ले रहे हैं या सेम बातें कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो है आत्महत्या मतलब कि एकीकरण है, मतलब इकट्ठा है सब लोग, ठीक है, एक ही मत है सबके, तो वहाँ पर आत्महत्या जो है वो बहुत कम होती है। लेकिन जहाँ पर संगठन में एकता की कमी होती है वहाँ पर आत्महत्या ज़्यादा होती है। तो ये किसी भी क्षेत्र में आप ले सकते हैं, जहाँ पर, जहाँ संगठन मतलब जहाँ पर कोई भी आपस में बोलचाल नहीं है, परिवार के हैं, रिश्तेदार हैं, या फिर कोई कार्य वो करने जा रहे हैं, वो बोलते नहीं ये चीज़ ऐसी करनी चाहिए, नहीं वो बोलते हैं नहीं ऐसी करनी चाहिए, और दूसरा रिश्तेदार आता नहीं नहीं इसको ऐसा करना ही नहीं कदापि। इस तरह के अलग-अलग मतभेद वाले या फिर अलग-अलग निर्णय वाले जहाँ पर चीज़ें होती हैं, ठीक है, वहाँ पर ये सब कदम उठाए जाते हैं। आत्महत्या के सिर्फ यही उदाहरण नहीं दे रहा हूँ मैं, और भी क्षेत्रों में इसका उदाहरण है। जैसे कि एक और एग्जाम्पल मैं सेट कर दे रहा हूँ यहाँ पर, जैसे कि कोई इसमें 12वीं और 10वीं का रिजल्ट आने ही वाला है और कुछ मतलब कि एक तरीके से मान सकते हैं आ ही गया है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट पास होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट फेल भी होंगे। तो जो फेल होंगे उनके लिए तो बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। वो फेल होकर घर में बताएँगे कि हम फेल हो गए, या फिर घर वाले जान ही जाएँगे कि फेल हो गए भैया। तो इसमें क्या है, कुछ घर, कुछ फैमिली वाले लोग बोलेंगे कि अरे इसको नौकरी करने दो, या फिर उसको कहेंगे दोबारा से करना चाहिए आपको, भाई जब आप 12वीं में फेल हो गए मान लीजिए, तो कुछ घर के लोग बोलेंगे इसको दोबारा से करना चाहिए, कुछ लोग बोलेंगे नहीं अब कुछ नहीं करना, इसको नौकरी करने दो, कुछ लोग बोलेंगे किसी काम का है ही नहीं, इसको यही पड़े रहने दो, खाने दो, और कुछ लोग बोलेंगे कि ये ये मतलब कि पढ़ने लिखने में इसका मन ही नहीं लगता और ये इसको पढ़ाना लिखाना बेकार है, एकदम बेवकूफ़। तो इस तरह की बहुत सारी जो अलग-अलग, उस जो फेल होगा स्टूडेंट, उसको बहुत सारी बातों को सुनना पड़ता है, बहुत सारे सिचुएशन को हैंडल करना पड़ता है, तो कहीं ना कहीं मजबूर हो जाता है कि अब हमको सब भली बुरी मतलब कि बुरा भला कह रहे हैं कि हम किसी काम के नहीं, तो वहाँ पर वो आत्महत्या कदम उठा सकता है। बहुत लोग घर में बताना ही नहीं चाहते, अगर फेल हो जाते तो बोलते हैं कि हमें को जीना ही नहीं है, हम तो मर जाएंगे क्योंकि हम फेल हो गए। तो इस तरह कदम उठाते हैं, हर बार ये होता है। अब इस बार जब रिजल्ट डिक्लेयर होंगे, जब भी होगा, तो दो चार लोग तो टपकेंगे ही टपकेंगे। मेन रीज़न यही होगा उनका कि वो फेल हो गए इस वजह से, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आतंकवाद की परिभाषा दीजिए। आतंकवाद किसे कहते हैं? आतंकवाद भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको मैं गारंटी दे रहा हूँ हंड्रेड परसेंट में एक सौ एक परसेंट कि आपको कोई बताएगा नहीं, और बताएगा भी तो आपको सिर्फ क्वेश्चन सेलेक्ट कराएगा, एक्सप्लेन नहीं करेगा, उन्हें उत्तर प्रस्तुत करेगा। हम आपको वो कार्य कर रहे हैं जो आज तक यूट्यूब पर कोई नहीं किया है, ठीक है। इसका उत्तर लिखाएंगे कि आतंकवाद के बारे में कि एक प्रकार की हिंसात्मक गतिविधियाँ होती हैं। अगर कोई व्यक्ति या कोई संगठन अपने आर्थिक, राजनीतिक एवं विचारात्मक लक्ष्यों की प्रतिपूर्ति के लिए देश या देश के नागरिकों की सुरक्षा को निशाना बनाए तो उसे आतंकवाद कहेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी व्यक्ति है, ठीक है, कोई भी व्यक्ति है, वो आर्थिक चीज़ों से यानी कि फाइनेंशियल चीज़ों से या राजनीतिक चीज़ों से अपनी पूर्ति के लिए, मतलब कि ठीक है, अपने आप को वो चाहे कि हमारा साम्राज्य होना चाहिए, हमें इस देश के प्रधानमंत्री बनने चाहिए और हमारे पास सबसे ज़्यादा पैसा हो, ठीक है, और उस चीज़ के लिए वो व्यक्ति अपने देश को टारगेट करे, अपने देश को हानि पहुंचाए, अपने देश में रहने वाले नागरिकों को ठेस पहुंचाए, ठीक है, और उनको मारे भी और उनको एकदम से उड़ा भी दे। तो ये जो थोड़ा, ये जो कंप्लीट प्रोसेस होता है, इसको हम आतंकवाद कहेंगे। और आतंकवाद की अलग-अलग बहुत सारी परिभाषाएं हैं, आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं, या फिर एक एग्जांपल और मैं दे दे रहा हूँ, जैसे कि कुछ लोग होते हैं कि वो बेरोजगार हो जाते हैं, तो बेरोजगार होने के बाद, ठीक है, उनके पास कोई भी ऑप्शन नहीं रहता, तो वो कहीं ना कहीं दूसरे देश के लोग से कांटेक्ट में आ जाते हैं। उनको लालच दिया जाता है कि अगर आप अपने देश में यहाँ पर बम विस्फोट कर देंगे तो हम आपको दस लाख रुपए देंगे, ठीक है। तो दूसरे देश के जो लोग होते हैं वो हमारे देश के जो बेरोजगार होते हैं, जिनको कोई भी काम नहीं है या फिर उनको पैसे की ज़रूरत है सख्त, तो ये सब कदम उठाने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो विदेश से जब उनको कांटेक्ट हो जाता है तो विदेश वाला बोलता है कि भैया अपने देश में इस जगह पे बम रखिए और उसको उड़वा दीजिए और हम आपको दस लाख देंगे। तो वहीं पर वो व्यक्ति क्या करेगा, वो स्टूडेंट क्या करेगा, वो ये काम कर देगा क्योंकि उसके पैसे की नीड है। तो ये क्या हो गया, ये आतंकवाद का ही उदाहरण हो गया, ठीक है। तो इस तरह आप लिख सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बार आ चुका, इस बार भी आएगा, ध्यान रखेंगे। आतंकवाद के प्रकार बताइए। आतंकवाद कई तरीके से, मतलब कि आतंकवाद जो इंसान बनता है उसके कई सारे अलग-अलग उद्देश्य हो सकते हैं, अलग-अलग प्रकार भी हो सकते हैं।
तो जैसे क्वेश्चन आ जाए कि आतंकवाद के उद्देश्य बताइए, आतंकवाद लोग आतंकवादी क्यों बन जाते हैं, फिर आतंकवाद के प्रकार बताइए, तो वहाँ पर आपको उत्तर लिखना है कि नृजातीय राष्ट्रवादी आतंकवाद डेनियल बाइमैन के अनुसार अपने उद्देश्य प्राप्त हेतु किसी उपराष्ट्रीय नृजाति समूह द्वारा जानबूझकर की गई हिंसा नृजातीय राष्ट्रवादी आतंक कहलाता है। मतलब कि अपने उद्देश्य की प्राप्त के लिए, ठीक है, किसी को जानबूझ के मार देना है, फिर जानबूझ के उसको किडनैप करा देना, या ठीक है, या फिर अपने लाभ के लिए, ठीक है, किसी को मार देना, ठीक है, वो सब क्या हो गया, आतंकवाद के अंतर्गत ही आ गया, वो भी किसी दूसरे विदेश के लोगों के कहने पर। तो ये, और दूसरा है धार्मिक आतंकवाद। तो धर्म को लेकर बहुत सारे अलग-अलग दिनों में विवाद हुआ करते हैं और धर्म के लोग की इससे वजह से बहुत लोग आतंकवादी बन जाते हैं। विचारधारा प्रेरित आतंकवाद, ये भी बहुत बड़ा कारण है, विचार अलग-अलग लोगों के उसके अनुसार भी हो जाते हैं। राज्य प्रायोजित आतंकवाद, ठीक है, स्वापक आतंकवाद, ये कुछ टाइप हैं यानी कि आतंकवाद के प्रकार जिनको आपको ध्यान रखना है, काफ़ी बार आ चुका है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि आतंकवाद के उदय उत्पत्ति के कारण बताइए। आखिरवाद आतंकवाद कहाँ से उत्पन्न होता है और कैसे होता है, इसके कुछ कारण हैं, उनके बारे में जानते हैं। लिखना कि आर्थिक कारण आतंकवाद की जड़ मूलतः आर्थिक असमानता होती है, मतलब कि जहाँ पर पैसे की जरूरत होती है लोगों की, इस वजह से लोग मूल कारण इनका एक पैसे की इसको जरूरत है तो वह आतंकवाद बन जाता है, ठीक है, क्योंकि वो गलत काम करने लगता है, ठीक है। दूसरा है मनोवैज्ञानिक कारण, तीसरा है, ठीक है, उदय उत्पत्ति के, मतलब कि कहाँ से आतंकवादी उत्पत्ति होती है, कहाँ से इनका उदय होता है। राजनीतिक विवाद की वजह से लोग आतंकवाद का रूप ले लेते हैं। शासक व ठीक है, शासितों में संपर्क का अभाव हो जाता है, कानून व न्याय व्यवस्था के दोष, नवयुवकों में असंतोष, ठीक है, शस्त्रों की प्राप्ति में सुगमता, ये कुछ प्रमुख उदय हैं आतंकवाद के, जहाँ से उत्पत्ति होती है आतंकवाद की, जो कि आपको ध्यान रखना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नीचे क्वेश्चन कुछ और मैंने आप लोगों के लिए प्रस्तुत किए हैं जिनका उत्तर हमने तैयार नहीं किया है, लेकिन क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फिल्टर करके रखे। अभी तक जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा था उसका उत्तर भी बता रहा था, लेकिन अब ये जो प्रश्न आपको दिख रहे हैं इनका उत्तर मैंने नहीं बताया। इनका उत्तर आपको अपने क्वेश्चन बैंक गूगल पे सर्च करके पढ़ लेना है। फिलहाल इसमें से जान लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। पहला प्रश्न है, आत्महत्या किसे कहते हैं? आत्महत्या की सिंपल सी परिभाषा है अपने आप को ही स्वयं से मार लेना ही आत्महत्या कहलाता है। आत्महत्या की बहुत सारे अलग अलग कारण हैं, अलग अलग प्रकार भी हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुल मिला के ध्यान रखेंगे। निर्धनता की परिभाषा दीजिए, वह कारण बताइए। निर्धनता का मतलब यह हुआ कि निर्धन गरीब, ठीक है। ये बहुत ही बड़ा प्रश्न है और बहुत ही हाई लेवल का कई बार आ चुका है। और अगला जो क्वेश्चन है, दहेज एक सामाजिक समस्या स्पष्ट कीजिए। तो दहेज को लेकर आज के दिन, मतलब कि दिन प्रतिदिन इससे लोग परेशान होकर बहुत सारी लड़कियां हैं, बहुत सारे लोग हैं जो आत्महत्या कर लेते हैं, या फिर बहुत सारे लोग इसमें पीड़ा के मारे उनका जीवन किसी तरह किसी तरह कटते रहता है, फिर इसका शिकार हो जाते हैं दहेज का, तो वो ज़िंदगी भर जो भी कमाते हैं वो दहेज वाले लोगों को, मतलब जहाँ पर लड़की भेजी उनको दिया करते हैं, ठीक है। तो दहेज बहुत बड़ी क्रिटिकल प्रॉब्लम है और इसके बारे में आपको चर्चा ज़रूर करनी चाहिए। और क्वेश्चन आता आएगा, हमेशा आएगा, क्योंकि लेटेस्ट क्वेश्चन है और हमेशा आएगा, हंड्रेड परसेंट ध्यान रखेंगे। अगला है तलाक अथवा विवाह विच्छेद कर सकते हैं। तलाक भी बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, जिसको भैया समझ में नहीं आता और तलाक ले लेता, भैया पति पत्नी में नहीं पट रहा है, उनकी बातें नहीं समझ में आ रही, उनमें सोच डिफरेंस है, तलाक ले लेते हैं। विवाह विच्छेद जिसको बोलते हैं, बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये भी है। भारत में वृद्धजनों की प्रमुख समस्या यानी कि जो बुढ़ापे हो गए उनका कोई सहारा नहीं, ये भी बहुत बड़ी समस्या है, इससे जुड़ा भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है। विस्थापन का अर्थ ये कभी कदार आता है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। भारत में दलितों की स्थिति यानी कि जो गरीब हैं, दलित लोग हैं, नीचे जात के लोग हैं, उनकी भी बहुत सारी कंडी, बहुत सारी जो सिचुएशन है बहुत ही गड़बड़ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी। घरेलू हिंसा परिभाषा, घरेलू हिंसा से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, घरेलू हिंसा की परिभाषा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वायत्तशासन अपराध की परिभाषा आता है लेकिन बहुत कम आता है, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जितने भी Question Answer दिए गए उनको तैयार कर लेना है, मैंने बता ही दिया। बाकी जो क्वेश्चन दिए गए इनका आपको गूगल पे सर्च कर लेना, आसानी से उत्तर मिल जाएगा। मैं आपको गारंटी और भरोसा दिला रहा हूँ, इस वीडियो से बाहर जो जो मतलब कि जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं लगभग लगभग सब सभी प्रश्न आपकी परीक्षा में जो आएंगे इसी वीडियो से आएंगे, ठीक है। एक दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन को तो नहीं कह सकते, बाकी सभी आएंगे। अगर इनमें देखिए सारे Question Answer अगर आप अच्छे तैयार करके जाते हैं तो पचहत्तर में से कम से कम आप पचास पचपन नंबर आसानी से ला सकते हैं, कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि पिछले वर्षों में लगातार स्टूडेंट ने बहुत ज़्यादा नंबर लेकर आए और बहुत ज़्यादा उन्होंने हमें कहा भी कि सर आपने जो क्वेश्चन बताया था वो आए और आते रहेंगे अगर हमारे दिशा निर्देश पे अगर आप चलते रहेंगे। बाकी आज की इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करेंगे और आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस पूरी की पूरी पीडीएफ को अगर आपको प्राप्त करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेली व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, तो ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।